सच्छाकाल नमस्कार आप सब ने देखा कि हमारा जो थमनेल है उसके अंदर बहुत ज़्यादा वो कैमरा है वो बलरी है और फ्लिक्रिंग प्रॉबलम है बहुत ज़्यादा आ रही है तो चलो फिर आज हम लोग अपनी साइट के उपर जा रहे हैं साइट से आप लोगों को लाइव दिखा रहा हूं मैं कि आप लोग क्या-क्या उसके अंदर कर सकते हैं कि आपका जो कैमरा है वो सही तरीके से काम करें उसके अंदर आपको क्या-क्या करना होगा तो चलो फिर चलते हैं अपनी साइट के उपर हम लोग अपनी साइट के उपर आ चुके हैं और आप सिप्रावर होल्य है उसको बाद भी जल सही नहीं उनके साथ जो बार षैट युल्न है युद धिए नो जौनिट हर के देख लिता देखें सबते जो करें सैंट है वो सही प्रॉब्लम उने चेंज कर दिया ते देख दया कि सब्सक्रीय की है। कि अब लोग देख सकते हैं कि जो हमारा कैमरा वो बाहर बाली साइड लगा वह वह जिससे जो हमारा खनेक्ट रहा है उसके उपर कई बर कार्बन और बंधा बग Miche बोगा आ जाता है उसके वजह से हमारा जो कैमरी के अंदर फ्लिक्रिंग प्रॉब्लम अपर जलो फिर सबसे पहले हमा सबसे पहले हम सब्सक्राइब आपने देखा कि हम लोग साइट के उपर से आ रहे हैं तो साइट से हमने सिर्फ बी एंसी चेंज की और हमारा कैमरा है वो सही चल पड़ा आप लोग भी उसके अंदर बी एंसी चेंज करके देख लीजिए डी सी चेंज कर लीजिए अगर नहीं हो रहा तो जो आपने वायर ड फ्लिक्रिंग प्लस आप बोल सकते हैं कि बलरी हो जाता है कैमरा यही सब कारण होते हैं जिनकी वज़ा से हमारा कैमरा है वो सही तरीके से वर्क नहीं करता तो आप लोग बी एंसी डी सी और वायर को चेक के रिए आपका कैमरा है वो चल जाएगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद